नमस्कार दोस्तों, आज चर्चा करते हैं rewari Real Estate की। rewari के बारे में बात करते हैं। नॉर्मली rewari के बारे में लोग ज़्यादा बात नहीं करते, आपको ज़्यादा कहीं वीडियोज़ वगैरह नहीं दिखेंगे, ठीक है। तो rewari पे चर्चा करते हैं, rewari की कोई स्टोरी है, rewari शहर का क्या सिस्टम है, क्या है। तो rewari क्या है, गुड़गांव के साउथ नीचे है, आपको पता है, ठीक है, पर नेशनल हाईवे से थोड़ा हट जाता है जो जाता है, ठीक है। स्टोरी यहाँ की एक क्लासिकल केस है rewari कि जहाँ पर अगर पॉलिटिक्स is not right तो वो शहर सफ़र करता है। छोटे शहरों की बात कर रहा हूँ, बड़ा शहर तो पॉलिटिक्स के परे हो जाता है। जैसे हरियाणा का एग्जाम्पल ले तो गुड़गांव पॉलिटिक्स से परे है, यहाँ जो भी होगा उसमें कोई मर्जी आए यहाँ पे अब होगा, क्योंकि वो इन्फ्लेक्शन पॉइंट से ऊपर जा चुका है। अब यहाँ पे अपनी ग्रोथ स्टोरी आ जाती है, बट छोटे शहरों को पुश चाहिए होता है। तो यहाँ पे जो भी पॉलिटिशियन हैं अपने, ठीक है, जो भी पॉलिटिक्स है वो थोड़ा सत्ता पक्ष के होके, सत्ता पक्ष के ना होके भी या होके भी उतना वो नहीं हो पा रहा। आप लोगों को पता है जो rewari के हैं, जो मैं बात बोल रहा हूँ, कि बहुत बड़ी चीज़ है। पोटेंशियल तो है, अगर आप वैसे देखें तो गुड़गांव से क्या एक सवा घंटे का रास्ता है। अभी जो स्टोरी मेरे को ठीक लग रही है होते वो सिक्स लेनिंग जो हो रही है हाईवे की, पटौदी तक होनी थी, अब उसको rewari तक एक्सटेंड कर दिया गया है, गुड़गांव से बन रही है। उससे जो गुड़गांव का जो सेक्टर 90, 91, 92, 3, 94 वाला इलाका है, 95 वाला इलाका है, या आप मानेसर में जो हमारी कंपनीज़ हैं बहुत सारी, उस इलाके से rewari will be just 30 minutes once that express, once that six lane is ready. फिर आपको नेशनल हाईवे से ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि नेशनल हाईवे पे भी आपको पता है कुछ ना कुछ वो खेड़की दौला, फिर आगे भीड़ भड़ाक रहता ही है। आजकल वो नेशनल हाईवे काफ़ी टाइट है, अगर आप वो देखो ना 30-40 किलोमीटर तक काफ़ी टाइट रहता है। तो जब ये पैरेलली बनेगा तो एक स्टोरी निकल कर आएगी यहाँ पे, ठीक है। यहाँ सेक्टरों के रेट टू my surprise, जो मैंने दोबारा चेक करे वीडियो बनाने से पहले, रिसर्च करा, ये करा, पैंसठ से अस्सी हज़ार रुपये गज हो गए हैं। तो यहाँ भी मतलब पैंसठ से अस्सी हज़ार रुपये गज क्या कम होने चाहिए? नहीं, कम नहीं होने चाहिए, इतने होने चाहिए, क्योंकि अब लोग जो rewari के लोग हैं ज़्यादातर एक्स सर्विसमैन बहुत हैं, डिफेंस के लोग बहुत हैं, यहाँ के सरकारी मुलाजिम बहुत हैं, क्योंकि यहाँ कोई अपनी कॉरपोरेट टाइप स्टोरी तो है नहीं। तो जो भी हैं हरियाणा गवर्नमेंट के हैं या डिफेंस सर्विसेज के हैं या रिटायर्ड लोग बहुत हैं। एक चीज़ बहुत यूनिक मुझे लगी कि डिसिप्लिन लेवल बहुत हाई है यहाँ के लोगों का, because ज़्यादातर लोग सरकारी पृष्ठभूमि से आते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि बाकी लोगों में डिसिप्लिन नहीं होता, सरकारी में ज़्यादा होता है, लेकिन फिर भी एक है, एक सर्विसमैन वाली जो फीलिंग है, वो वाली जो फौजी भाइयों वाली फीलिंग है, वो है, वो डिसिप्लिन शहर में लाती है। यहाँ बहुत बढ़िया स्टोरी प्ले आउट हो सकती है। अगर मैं यहाँ का पॉलिटिशियन हूँ या आप लोग यहाँ पे जाना चाहें तो आपको यहाँ पे आ, क्योंकि दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का जो बनने के बाद और यहाँ बहुत अच्छी लॉजिस्टिक्स की स्टोरी प्ले आउट हो सकती है। वो गढ़ी हसरू तक तो आपने देखा होगा, बड़े बड़े कंटेनर्स होते हैं, अगर कभी ट्रेन में गए हो आप लोग राजस्थान साइड, गुड़गांव साइड से, तो आपको दिखते हैं वो गढ़ी हसरू तक तो काफ़ी कुछ है, वो रेलवे स्टेशन कहीं दिखता है, बीच में गाड़ी तो नहीं रुकती लेकिन वो दिखता है आपको बाहर क्या हो रहा है। वो वाला काम बहुत किया जा सकता है। यहाँ पे खुद बहुत तांबे का बहुत हिस्टोरिक अच्छा काम होता था, वो उसको लोकल काफ़ी अच्छा काम था, अब भी है वहाँ पे होता है लेकिन काफ़ी कम हो गया है वो। यहाँ पे एक ट्रेन का बहुत बढ़िया म्यूज़ियम भी है, अगर आप लोगों ने, अगर गुड़गांव वाले सुन रहे हैं तो please you should visit that museum, बहुत अच्छा है। आपको वो स्टीम इंजन और वो सब देखने को मिलेंगे। सलमान खान की जो पिक्चर आपने देखी होगी ना, वो उसमें है, कौन सी वाली थी उसकी जिसमें वो रेसलर बना हुआ है, rewari का ही बना हुआ है शायद से, ठीक है, सुल्तान, ठीक है। तो अच्छा टाइम पास के लिए है, पर इसको टूरिस्ट टाइप तो उतना, उसको उतनी तवज्जो नहीं दी जा रही अभी। वो भी एक स्टोरी को कुछ किया जा सकता है। यहाँ पर आ, आ, उस तरह की होती है ना विलेज लिविंग आसपास कहीं करके, जो बाहर से शहर से लोगों को अट्रैक्ट कर दिया जाए, रिजॉर्ट बना दिया जाए, फार्म हाउस बना दिया जाए, या वो विलेज लिविंग वाले कंसेप्ट जो होते हैं जो बाहर से टूरिज़्म करा जाए, वो किया जा सकता है। आपका लॉजिस्टिक्स किया जा सकता है, वेयर हाउस किया जा सकता है, आपका तांबे का जो काम है वो किया जा सकता है। तो हैं स्टोरियाँ, लेकिन इसका जो रेट है बढ़ने का, अब तो उछाल आया पैंसठ से अस्सी, लेकिन अगर कुछ और नई स्टोरी प्ले आउट करी तो फिर जो सरकारी मुलाजिमों की जितनी तनख्वाह बढ़ती है उसी रेट पे ग्रोथ होगी, क्योंकि खरीदने वाले वो है। यहाँ के लोगों को मैं एडवाइस करूँगा जो ऑलरेडी यहाँ रहते हैं rewari के अंदर, अगर आपकी ऑलरेडी भूमि है, realestate है वहाँ पे और एंसेस्ट्रल है, तो बहुत ज़्यादा आप उसमें मत डालें, आप थोड़ा सा गुड़गांव की तरफ आने की कोशिश करें। इसी के साथ मैं पटौदी का भी थोड़ा जानकारी दूँ। पटौदी में भी प्लॉटों के रेट बहुत बढ़े, लेकिन उसके साथ जो रेंट पेइंग कैपेसिटी है वो बढ़ी नहीं है। तो ये झाग ही है। क्या ये झाग अब गिरेगा, बुझे, ख़त्म हो जाएगा, कम होगा? नहीं, कम नहीं होगा, टाइम करेक्शन आएगा यहाँ पे। तो रेट बढ़ गए हैं क्योंकि हुड्डा के दो तीन सेक्टर है, एक दो सेक्टर है वहाँ पे, कुछ ज़्यादा नहीं है, तो सप्लाई बहुत कम है। अब लोगों ने बोला यार प्लॉट प्लॉट बढ़ रहे हैं तो मैं वहाँ ले लेता हूँ, ठीक है। तो वो डिस्टेंस वाइज जो रेट्स हैं मेरे हिसाब से वो स्टोरी प्ले आउट हो चुकी है। अभी इतने ज़्यादा शायद नहीं बढ़ेंगे, पिछले एक दो साल में बहुत बढ़े हैं पटौदी के अंदर रेट, लेकिन वो उनने जो एक वो बन रहा है सिक्स लेन का, उसको प्राइसिंग कर लिया। बट होता क्या है ना, मैं किसी जगह से पास हो जाता हूँ मान लो, पर मेरी जिस जगह मैं रह रहा हूँ वहाँ तो कोई रौंदे चाक का काम नहीं हुआ ना, मज़ेदार कोई इकोसिस्टम नहीं आया ना कि मॉल आ गई हो वहाँ पे, या कोई बहुत बढ़िया स्कूल आ गया हो, या अस्पताल आ गया हो, या कुछ हो जाए, वो तो कुछ नहीं आया। इट इज़ जस्ट that मैं यहाँ से वहाँ एक घंटे में जाता था, अब मैं यहाँ से वहाँ चालीस मिनट में जाता हूँ या तीस मिनट में जाता हूँ, बट वो दूरी तो है ना, वो दूरी तो है, तो वहाँ कोई इकोसिस्टम नहीं आया। तो प्राइसेस में येस।
उछाल आया है, rewari में भी उछाल आया है। rewari की story is can become better if वहाँ the politics at some point of time. मैं इसको वो पॉलिटिकल वीडियो नहीं बनाना चाहता, बट मुझे लग रहा है चेंज आ सकता है जो अभी हैं आसार, ठीक है। एनवायरनमेंट मिनिस्टर भी वहाँ पे, अ, जो गवर्नमेंट के अंदर हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के, अ, वो भी वहाँ पे काफ़ी, अ, बिलोंग करते हैं उस एरिया के। अगर वो पॉलिटिक्स में वो चमकें तो कुछ हो सकता है। That's why I से कि किसी भी छोटे शहर में पॉलिटिक्स को सबसे पहले देखना है आपको। होता क्या है ना, लोग वहाँ रहते हैं, इट इज़ नेचुरल। अगर आप जो मेरे को rewari वाले सुन रहे हैं भाई बहन, वो लोग तो ऑफकोर्स चाहेंगे, मैं भी चाहता हूँ कि ब-, बढ़े rewari के रेट्स, लेकिन सिर्फ चाहने से कुछ नहीं होता ना। सब चाहते हैं कि मैंने जो ले रखा है, मैं जो स्टॉक ले लिया बढ़ जाए शेयर मार्केट में। अरे भैया, वो बिजनेसमैन जो कंपनी चला रहा है वो कैसा काम कर रहा है विल डिफाइन ना। प्रोडक्ट कैसा है, उसकी डिमांड कैसी है, कंपनी कैसे मैनेज करी जाती है, एफिशिएंसी क्या है। तो चाहने से कुछ नहीं होता। तो if rewari gets its act together, जगह ठीक है, लोग बहुत अच्छे हैं, लेकिन वहाँ लोगों की चाहत होनी चाहिए। दूसरा क्या है, जो भी इन शहरों में रेट बढ़ रहे हैं वो गांव वालों का जो एस्पिरेशन है शहर आने का, वही रेट बढ़ा रहा है। कोई बाहर का आदमी आके नहीं रह रहा, गुड़गांव का आदमी rewari में आके नहीं खरीद रहा, वो वहाँ नहीं रहना चाहता, rewari का आदमी गुड़गांव आना चाहता है। तो वो एक माइग्रेशन हो रहा है। rewari के आसपास शहरों वाले, वो गांव वाले rewari आएंगे, rewari में जो कई सालों से रह रहे हैं लोग, अब वो कुछ गुड़गांव की तरफ आएंगे। तो new Gurgaon is the natural place for people who are in, uh, rewari। Natural, आपके शहर से 35-40 मिनट की दूरी एंड रेट ठीक ठाक है, and, uh, of course job opportunity, schooling, uh, medical and और वो आप सबको पता है, that will be much better, ठीक है। So this is how you, uh, can interpret rewari। I hope, uh, आप लोगों को थोड़ा लॉजिकल लगा होगा इस चीज़ का। रेट बढ़ चुके हैं, बहुत बढ़ने की near term without any political big thing happening नहीं है। बिग थिंग हैपनिंग है big announcements by big players कि 2-4-5 हज़ार करोड़ का कोई अनाउंसमेंट हो जाए, भी लॉजिस्टिक हब बनेगा, वेयर हाउस बनेगा, डी एम आई सी जा रहा है, ये ऐसी अनाउंसमेंट पॉलिटिकल विल से ही होती हैं ऐसी, क्योंकि कोई आमंत्रित करना पड़ता है ना, बताना पड़ता है भी तेरे को यहाँ लैंड देंगे, फिर वहाँ का एक इकोसिस्टम का फॉल आउट होता है। जब वो बड़ा बंदा आता है, हज़ार दो तीन हज़ार करोड़ लगते हैं, जॉब लोकल लोगों के लिए जनरेट होती है, फिर वहाँ ताम झाम आता है, फिर बाहर के लोग भी कहीं से नौकरी करते हैं, थोड़ा आना पड़ता है। सारे ही लोकल्स इतने नहीं ले पाते क्योंकि सबका स्किल सेट नहीं है। लोकल्स को नौकरी मिलती है 50% को, लेकिन 50% बाहर से भी लाने पड़ते हैं क्योंकि वो स्किल सेट है। अधिकारीगण, बड़े लोग, स्किल सेट, पढ़ाई लिखाई जिन्हें थोड़ी ज़्यादा कर रखी हो या उस काम की ज़्यादा कर रखी हो, जब वो लोग आते हैं तो वो लोग आएंगे तो फिर वो लोग realestate बढ़ाते हैं। जब तक अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ तो बस ये इन्फ्लेशन का जो आपका रेट है उस रेट से बढ़ती रहेगी। एंड हाल में अच्छा उछाल आया है, स्टोरी बहुत प्रॉमिसिंग हो सकती है क्योंकि एवरीथिंग इज़ इन प्लेस वहाँ पे।
सब thing is in place, location, national highway, connectivity, big highways going, everything is good. उसके बाद फिर वो राजस्थान स्टार्ट हो जाता है, वहाँ सब लीज होल्ड वाला काम है। लोग फ्री होल्ड में ज़्यादा विश्वास रखते हैं, आपको पता है। अदरवाइज आप पंद्रह मिनट और ट्रैवल करो तो फिर ज़मीन ही ज़मीन है वहाँ पे, कोई कमी थोड़ा है राजस्थान में ज़मीन की। तो सारा खेल है facilities, amenities, infrastructure, and it is only driven by politics. So monitor closely the politics of Rewari. Rewari की पॉलिटिक्स जैसे ही करवट बदलेगी वहाँ इन्वेस्टमेंट आएगा। आप मुझे बताना। Thank you very much.